नमस्ते दोस्तों, मैं अंशु कुमार आप सभी का स्वागत करती हूँ Green TV के कार्यक्रम Puchhe Apna Sawal में। Puchhe Apna Sawal जिसमें आप हमसे खेतीबाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो दोस्तों, अगर आपका भी है कोई सवाल तो तुरंत फोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी। शुक्ला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं बाबूलाल जी से, जो कि राजस्थान के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
नमस्कार मैडम। हाँ जी।
सर, आपका सवाल आया था।
मैंने दो एकड़ गेहूँ बो रखे हैं।
जी।
जी,
उनको चूहे काट रहे हैं।
चूहे काट रहे हैं तो आप उन चू बहुत ज़्यादा काट रहे हैं तो आप उनको बहुत ज़्यादा तरीके से मार भी दीजिए।
हाँ जी, बहुत ज़्यादा काट रहे हैं, नुकसान ज़्यादा हो रहा है। बताओ जी।
हाँ देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि दो दवाइयाँ हैं, एक जिंक फास्फाइड और दूसरी है बेरियम कार्बोनेट।
हाँ जी। हाँ जी।
इन दोनों दवाइयों में से जो दवाई आपको मिल जाए तो अब उसको ब-, उसका चारा के रूप में बनाना है, चूहे का चारा का, तो कैसे बनाएँगे?
हाँ जी।
एक भाग तो आप ले लेंगे दवाई है,
हाँ जी।
उसके बाद आप एक भाग सरसों का तेल लेंगे।
सरसों का हाँ जी।
हाँ, और दूसरा जो भुना हुआ चना होता है, ये चूहा बहुत प्रेम से खाता है, तो 48 भाग हम चना ले लेंगे भुना हुआ।
हाँ जी। हाँ जी।
अब उस पर तेल डालते जाएँगे और दवा डालते जाएँगे और अच्छी तरीके से वो चने के ऊपर जो है वो दवा चिपक जाएगी। अब हाँ, अब आपको करना क्या है कि सब, सबसे पहले आप बगैर दवा वाले चने पुड़िया में बांध करके पुड़िया बनाइए और खेत में डाल दीजिए।
ठीक है जी। हाँ जी। हाँ, एक रोज पहले। हाँ जी। जगह जगह।
हाँ, जगह जगह डाल दीजिए तो वो खाएगा और खाने के बाद उसमें कोई उसके शंका नहीं रहेगी, वो समझेगा कि बहुत बढ़िया चीज़ है और इसको खाइए।
हाँ, दूसरे दिन।
अब दूसरे दिन, हाँ आप तो खुद समझदार हैं, दूसरे दिन फिर आप वो जो आपने जो बनाया है, दवा बनाई है, उस दवा की पुड़ियों को डालिए और जहाँ जहाँ पर आपको बिल दिखाई दे वहाँ पर दो दो तीन तीन डाल दीजिए।
हाँ जी। बिल नहीं है, एक बंजर बंजर है थोड़ी सी पास में बीस मीटर दूर, उसमें झुंडे झाड़ खड़े हैं, उधर से निकल निकल कर आते हैं।
कोई बात नहीं, वहाँ से निकल के आते हैं तो उसमें भी आप डालिए और खेत में भी डालिए।
ठीक है जी, एक सवाल और है जी।
हाँ, मैं आपको बता दूँ, सब मर जाएँगे और जो कुछ बचेंगे ना वो डर के मारे भाग जाएँगे।
ठीक है जी।
जी सर, और कोई सवाल?
हाँ जी, एक मैं नींबू और बेर का बाग लगाना चाहता हूँ दो एकड़।
जी।
ये पौधे कहाँ से मिलेंगे?
अपने आस में, आस पड़ोस में जहाँ भी आपको नर्सरी, सरकारी नर्सरी हो या गवर्नमेंट की अप्रूव्ड नर्सरी हो तो वहाँ से आप नींबू के पेड़ ले सकते हैं।
कौन सी किस्म लगाऊँ?
हाँ देखिए ऐसा है, अगर आप बगैर बीज वाली लगाना चाहते हैं तो इंदौर सीडलेस एक प्रजाति है।
हाँ जी। इंदौर।
हाँ और अगर आप चाहते हैं कोई बात नहीं, अगर उसमें सीड है लेकिन हमको रस ज़्यादा चाहिए तो पंथ सीवन एक वैरायटी आती है, पंथ कागजी,
हाँ जी। हाँ जी।
उसको लगाइए।
ठीक है जी।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
धन्यवाद।
सर अगर हम नींबू की बात करें तो अचार बनाने के लिए सीडलेस नींबू ज़्यादा अच्छी होती है या फिर विद विद सीड?
देखिए सबसे ज़्यादा तो अचार के लिए जो है वो जिसमें सबसे ज़्यादा रस हो वो अच्छा माना जाता है।
जी। जी।
और अगर सीडलेस है तो उसमें परेशानी खाने में ये है कि उसको निकाल के फेंकना पड़ता है, नहीं फेंकना पड़ेगा बस, और इससे कोई ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता।
मतलब किसी भी नींबू से बना सकते हैं।
हाँ बना सकते हैं।
जी। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, गौतम जी से, जो कि छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से। सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
हाँ जी मेरे को ये जानकारी चाहिए था मेरे को जैसे मैं डेयरी के लिए अगर गाय लेना चाहूँ जैसे मैं छत्तीसगढ़ में रहता हूँ।
जी।
जी।
तो सर यहाँ से मेरे को अच्छी नस्ल की गाय कहाँ से मिल पाएगा सर?
छत्तीसगढ़ में आप रह रहे हैं तो वहाँ पर आपको जो इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है
जी जी। हाँ।
उसमें आप संपर्क करें और वहाँ से आपको जो अच्छी प्रजातियाँ हैं उसमें सबसे अच्छी प्रजाति है साहिवाल देसी में,
जी जी। जी।
थार पारकर है, सिंधी है, और जो विदेशी जातियां हैं उसमें जर्सी और गनसी है। तो जर्सी अगर आप लेते हैं तो भविष्य में आप इस बात का ध्यान रखें कि जर्सी गाय का दूध जो है वो बहुत पतला होता है, तो इसलिए लोग उसको पसंद नहीं करते हैं।
जी जी।
लेकिन अगर जर्सी गाय को अगर हम साहिवाल सांड से क्रॉस करा दें तो उसके बाद जो वैरायटी मिलती है हमको, वो उसमें दूध गाढ़ा भी हो जाता है और मात्रा भी बढ़ जाती है।
जी। जी जी।
जी जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, वरुण यादव जी से, जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
नमस्कार।
सर आपका सवाल आया था।
जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
हाँ जी, वो पूछ रहा था कि मैं पोल्ट्री फार्म का जो ट्रेनिंग सेंटर है ना गवर्नमेंट के, वो कहाँ कहाँ पर हैं?
जी
सबसे बड़ा जो ट्रेनिंग सेंटर है मुर्गी का, जहाँ रिसर्च का काम भी होता है, वैरायटी भी निकाली जाती है मुर्गियों की अच्छी अच्छी, वो है Indian veterinary research institute Izzat Nagar, जिसको इज्जत नगर के नाम से भी जानते हैं, बरेली में है ये।
जी।
वैसे जो मुर्गियों का प्रशिक्षण दिया जाता है वो जितने भी कृषि विश्वविद्यालय, हर राज्य में कृषि विश्वविद्यालय हैं और वो इसका प्रशिक्षण देते हैं।
जी।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों फिलहाल वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर से और देंगे उनके सवालों के जवाब। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।
क्या मछली के साथ पिंक रंग वाला कमल और वाइट रंग वाला लगाया जा सकता है और उनके लगाने की क्या विधि?
देख, जो वैज्ञानिक लोगों ने, मछली पालन वाले जो वैज्ञानिक हैं, उन्होंने जो रिकमेंडेशन दी है उसमें तो ये कहा है कि जिस तालाब में आपने मछलियाँ पाल रखी हैं उसमें कोई भी जलीय पौधे न लगाए जाएं।
जी।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Puchhe Apna Sawal में, जिसमें आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपनी अगली कॉलर से, प्रेमलता जी से, जो कि उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार मैम, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी बताएं।
मैम आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
हमारे पास एक तालाब है तो हमने वहाँ पे मछलियाँ पलवा रखी थी किसी से पूछ के ही। तो क्या मछली के साथ पिंक रंग वाला कमल और वाइट रंग वाला लगाया जा सकता है और उनके लगाने की क्या विधि?
देखिए मैडम, ऐसा है कि जो वैज्ञानिक लोगों ने, मछली पालन वाले जो वैज्ञानिक हैं, उन्होंने जो रिकमेंडेशन दी है उसमें तो ये कहा है कि जिस तालाब में आपने मछलियाँ पाल रखी हैं उसमें कोई भी जलीय पौधे न लगाए जाएं।
जी। जी। नहीं लगाएंगे चलिए।
लेकिन हाँ, नहीं लगाना चाहिए।
तो दूसरे में लगाएंगे हम, दूसरा भी है हमारे पास एक छोटा तालाब।
अच्छा, अब अगर आपका दूसरा है तो उसमें आप कमल जो है बड़ी आराम से आप लगा सकते हैं, लेकिन कमल में लगाने के लिए एक बात का ध्यान रखें कि जो आप तालाब है उसकी मिट्टी बहुत चिकनी होनी चाहिए।
जी। जी। है वो सर सर कम से कम तीन सौ साल पुराना तो तालाब है ही है।
हाँ हाँ, तो ठीक है, तो आप उसमें कमल लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको बेल लेकर के, कमल की बेल आपको लेनी पड़ेगी और उस हाँ और उसको तालाब में डालना पड़ेगा।
कमल की बेल। जी।
आपने देखा होगा कि जो बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं, ये कमल की जड़, कमल की जड़ होती है।
हाँ भसीड़ की। जी।
तो ये पूरा हम निकाल करके जब हम उसमें तालाब में डाल देंगे तो उसके बाद ये धीरे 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 सरवाइव होगा और उसके बाद इस पर जो है पूरा फैल जाएगा और ये कमल जो है वो सर हाँ जड़ सहित आपको लेना पड़ेगा।
तो ये जड़ सहित निकालना पड़ेगा ना उसके? पूरा जड़ निकालें फिर उसको हम डाल दें इसी तालाब में।
हाँ तालाब में आप डालेंगे, उसी के बाद फिर वो जड़ जो है वो तालाब में विकसित हो जाएगी और विकसित होने के बाद उससे फिर बढ़ेगा और उसमें फिर पत्तियाँ भी निकलेंगी और उसके बाद फिर उसमें फल फूल भी आएंगे।
नहीं तो जैसे हमने मान लीजिए जड़ खोद के सब डलवाई तो उसके ऊपर बेल भी लगी होनी चाहिए।
जी। देखिए, ऐसा है कि जब आप कमल का पूरा निकालेंगी तो नी जो आपको मतलब कहते हैं भसीड़ा, जिसकी सब्जी बनाते हैं वो होती है उसकी जड़।
जी। जी। हाँ।
तो मैं जड़ के आप उसको निकाल लेंगे तो ज़्यादा तेज़ी से वो सरवाइव करेगा।
तो सर अब तो जब नल अरे उसमें तालाब में पानी बहुत है इस समय तो फिर तो गर्मी में निकलेगा।
हाँ, पानी में उसी पानी में डाल दिया जाएगा।
अभी तो जड़ निकालना कठिन है क्योंकि वो तो बहुत नीचे है पानी बहुत है उसमें।
नहीं, ऐसा है मैडम, जिस तरीके से सिंघाड़ा तोड़ने वाले सिंघाड़ा तोड़ने के लिए अपना वो बनाते हैं और उसमें वो नाव की तरीके का घड़े का बना लेते हैं, इसी तरीके से ये कमल का भी जो बड़े तालाब होते हैं उसमें इसी तरीके से उसमें वो बना लेते हैं, उसमें अच्छे आराम से जा कर के वो अपना उसको निकालते रहते हैं और उसके जो कमल के फूल होते हैं उनको तोड़ते रहते हैं।
हाँ हाँ। जी।
उसमें पानी का कोई समस्या नहीं होती है।
समय तो पानी हम ये हमें भसीड़े निकालने में समय तो हमें दिक्कत होगी ना तो, तो गर्मी में निकलेगा फिर।
देखिए, ऐसा नहीं आप इस समय भी निकाल सकते हैं, वो जो निकालने वाले हैं वो बड़े आराम से निकाल लेते हैं।
जी।
हाँ।
जी मैम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
चलिए फिर चलिए।
तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, राजेश जी से, जो कि महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ बोलिए मैडम।
सर आपको रैबिट फार्मिंग के बारे में जानना था।
हाँ।
देखिए, खरगोश पालन के लिए आपको भारतीय पशु अनुसंधान संस्थान
हाँ। हाँ।
से संपर्क करना पड़ेगा।
ये कहाँ आता है सर?
ये आपका महाराष्ट्र में ही है।
हाँ।
वहाँ आप संपर्क स्थापित करें और वहाँ से आप जो वैरायटीज चाहें खरगोश की, वो वैरायटीज आपको मिल जाएंगी और वहाँ प्रशिक्षण भी आपको मिल जाएगा।
हाँ। हाँ।
Thank you sir. और यहाँ के जलवायु के हिसाब से कौन सा ये पूछना था सर।
देखिए, यहाँ पर जो है वो अगर आप पालते हैं तो वहाँ चूँकि आप महाराष्ट्र से ही लेंगे तो वो वहाँ के हिसाब से ही जो जहाँ सरवाइव करने वाला होगा वही आपको देंगे।
हाँ। हाँ। और thank
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
thank you.
Ji sir, rabbit farming की अगर हम बात करें तो बहुत कम लोग रैबिट फार्मिंग करते हैं, तो इसके पीछे जो क्या है ज़्यादा मतलब रैबिट्स की जो है वो ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है उनकी।
देखिए, एक तो सबसे बड़ी बात है कि शाकाहारी है ये, और इसके लिए जो है घास और जो जैसे ये बरसीम और ये सब जो चारा होता है इसका, वो चारा इसको ताज़ा चारा देना पड़ता है, खुली हवा इसको मिलनी चाहिए।
जी। गाजर। जी। जी।
तो ये कुछ लोग जो है इसको पालते हैं, ज़्यादा लोग इसको नहीं पालते हैं, क्योंकि हाँ देख रेख भी इसकी ज़्यादा होती है और इसको मार्केट में भी कोई बहुत ज़्यादा इसकी मांग नहीं है।
नहीं पा और सर इसकी देख रेख भी ज़्यादा करनी पड़ती है। जी तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, प्रगत सिंह जी से, जो कि हरियाणा के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
केले का जो बढ़िया क्वालिटी कहाँ से मिलेगी अपनी?
सोनीपत में एक जगह है मुनाली,
मनाली सोनीपत में।
हाँ, उसमें आपको केला के टिश्यू कल्चर के प्लांट्स मिल जाएंगे।
हाँ जी।
वहाँ पर उनका एक उन्होंने सेंटर खोल रखा है, लैब खोल रखी है जिसमें टिश्यू कल्चर से प्लांट्स बनाते हैं।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल यही है।
अच्छा, और इसके लिए जो अच्छी वैरायटीज़ हैं वो है बसराई ड्वार्फ, हरी छाल का केला, रामभोग, मुनियन और आपका रोबस्टा।
हाँ हाँ।
ये वैरायटीज़ जो हैं आप लें अपने क्षेत्र के लिए।
अच्छा जी। तो ये कहाँ से हमको अवेलेबल होंगे सर?
मैंने आपको बता दिया कि जो आपका जो मनाली है सोनीपत में, वहाँ पर ये बहुत बड़ी लैब है, इन्होंने खोल रखी है, जहाँ पर ये आपको टिश्यू से बना के तैयार करते हैं, केला के पौध पौध तैयार करते हैं, वहाँ से आप पौध ले सकते हैं।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। अच्छा जी।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल हमसे पूछने के लिए।
डॉक्टर साहब जी।
तो दोस्तों फिलहाल यहाँ वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का, आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए Green TV।
मैडम वो ना गाय का मैं बीमा करवाया था तो चिप ਕੱਢ ਕੇ ਖੜੀ ਚਿੱਪ ਨਾ ਨਿਕਾਲ ਕਰ ਲੈ ਗਿਆ ਥਾ।
जी।
ਉਹ ਮੈਡਮ ਉਹ ਬੀਮਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਿੱਪ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਫਲਾਨ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਨੌਲੇਜ ਚਾਹੀਦੀ, ਜਾਣਕਾਰੀ ਚਾਹੀਦੀ।
और एक प्रार्थना पत्र लिखिए कि मैंने अपनी गाय का बीमा कराया था और बीमा कंपनी से मैंने कई बार संपर्क स्थापित किया है, लेकिन बीमा कंपनी मुझे उसका जो है पैसा देने को तैयार नहीं है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी सर।
और ये एप्लीकेशन आप किसको देंगे? जिला अधिकारी को देंगे अपने यहाँ के।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Puchhe Apna Sawal में, जिसमें आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो दोस्तों, अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, भूपेंद्र जी से, और जानते हैं क्या है इनका सवाल। नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
मैडम वो ना गाय का मैं बीमा करवाया था तो चिप कट के खड़ी चिप ना निकाल कर ले गया था।
जी।
ओरिएंटल कंपनी वाला।
जी।
ਉਹ ਮੈਡਮ ਉਹ ਬੀਮਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਿਪ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਫਲਾਨ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਨੌਲੇਜ ਚਾਹੀਦੀ, ਜਾਣਕਾਰੀ ਚਾਹੀਦੀ।
देखिए, जब आपने बीमा कराया था तो आपको जो कागज मिले थे वो कागज अब आपके पास एक भी कागज नहीं है।
हाँ जी सर। का कागज है सर, कागज है।
कागज है तो आप आप उस कागज की फोटो स्टेट कराइए और एक प्रार्थना पत्र लिखिए कि मैंने अपनी गाय का बीमा कराया था और बीमा कंपनी से मैंने कई बार संपर्क स्थापित किया है, लेकिन बीमा कंपनी मुझे उसका जो है पैसा देने को तैयार नहीं है।
जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी सर।
और ये एप्लीकेशन आप किसको देंगे? जिला अधिकारी को देंगे, अपने यहाँ के
जिला अधिकारी को।
जिला अधिकारी को देंगे। तो जिला अधिकारी उस पर जब आदेश करेगा तो बीमा वाले जो हैं वो आपको उसका भुगतान कराएँगे।
ठीक है सर। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि सिर्फ देश से ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लोग हमारे साथ जुड़ते हैं और अपना सवाल पूछते हैं। हाल ही में हमारे साथ डिंगूर जी जुड़े थे जो कि सऊदी अरब में जॉब करते हैं। सर, ये जो है इन्होंने लिखा है कि ये हमारा चैनल देखते हैं और इनको बहुत पसंद है Green TV, और ये सऊदी अरब में रहते हैं, लेकिन ये तीन चार महीने में जो है ये राजस्थान में ट्रांसफ़र हो रहा है इनका। तो इन्होंने हमारा बातें खेती की अदरक की खेती देखा था और ये इनको बहुत पसंद आया और ये अदरक की खेती के बारे में आपसे जानना चाहते हैं कि ये बीज वगैरह कहाँ से ला सकते हैं और किस तरीके से ये राजस्थान में अदरक की खेती कर सकते हैं।
जी। देखिए, सबसे पहले तो अदरक की खेती करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप अच्छी वैरायटी का सिलेक्शन करें।
जी।
उसमें सबसे बड़ी जो आपको बता रहा हूँ मैं आपको, एक वैरायटी आती है हिमगिरी, दूसरी है महिमा, एक तीसरी है रजाता और सुरभि और सुरुचि।
जी। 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 जी।
इन वैरायटीज़ का सिलेक्शन करें, नंबर एक।
जी।
दूसरा ये है कि इसको जब आप, इसका बीज जो है 1500 से लेकर के 1800 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता पड़ती है।
जी।
और इस बीज को आप जो है जहां आप रहते हैं वहां के निकटवर्ती आप कृषि विश्वविद्यालय से इसको प्राप्त कर सकते हैं या कहीं भी जो आपकी अदरक की खेती हो रही है और उसने कोई अच्छी वैरायटीज़ पहले से बो रखी है तो वहाँ से भी आप संपर्क करके उससे किसान से भी प्राप्त कर सकते हैं।
जी। जी।
और नहीं तो आपको फिर ये वैरायटीज़ किसी रजिस्टर्ड गवर्नमेंट की जो सीड की दुकान है वहाँ से भी आपको ये अदरक मिल सकती है।
जी।
इसकी गांठ लगाई जाती है और इसका सबसे बड़ी बात यह है कि जो हम इसको इस्तेमाल करते हैं तो सबसे पहले अदरक के लिए जब खेत की तैयारी करते हैं तो 300 से लेकर के साढ़े तीन सौ क्विंटल पर हेक्टर गोबर की सड़ी हुई खाद या कंपोस्ट खाद खेत में ज़रूर डालें, क्योंकि ये कंद वाली फसल है जितना ही इसमें जो है, और कंद वाली फसलों में जो है सुपर फास्फेट यानी जिसको फास्फेट कहते हैं, उस फास्फेट को डालना भी बहुत आवश्यक है।
जी। कहते हैं। जी। जी।
तो 120 किलो नाइट्रोजन, 80 किलो फास्फेट और 40 किलो पोटास भी खेत में तैयारी करते समय डालना है, लेकिन डालते समय पूरा फास्फेट और पूरा पोटास और आधा आपको जो है नाइट्रोजन खेत में डाल करके और उसके बाद इसकी बुवाई करनी है।
जी।
अब उसके बाद जब ये आपकी 20-25 दिन की हो जाती है तो आपको जो आपने 60 किलो नाइट्रोजन बचाई है उसमें से 30 किलो नाइट्रोजन की टॉप ड्रेसिंग कर दें और टॉप ड्रेसिंग करके उसी समय आप सिंचाई भी कर दें।
जी। जी।
उसके बाद जब ये 4550 दिन की हो जाती है तब वो बचा हुआ शेष हमारा जो है उसकी टॉप ड्रेसिंग कर दें। इस बात का ध्यान रखें कि इस समय जब टॉप ड्रेसिंग करेंगे तो खरपतवार भी हैं उनको भी निकाल दें और उसके बाद थोड़ी मिट्टी भी चढ़ा दें और सिंचाई कर दें।
जी। जी, यानी कि सर जो बीज है ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से मिल सकती है।
हाँ, यूनिवर्सिटी से बहुत अच्छा बीज मिल जाएगा और नहीं तो उन्नतशील कृषक जो होते हैं, जो अच्छी वैरायटीज़ बोते हैं, वो अपने बीज के में इसको बेच भी लेते हैं।
जी। जी। जी सर, तो डूंगूर सिंह जी, आपने सुना कि आप बीज जो है वो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से ले सकते हैं और राजस्थान में जयपुर में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, वहाँ से आप बीज ले सकते हैं अदरक की। आपका हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सर, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी हमारे सभी कॉलर्स को, आपका बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ आने के लिए और इस सवालों के जवाब देने के लिए।
आपको भी धन्यवाद।
तो दोस्तों, इसी के साथ अगर आपका भी है कोई सवाल तो देर किस बात की, तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV. नमस्ते।